1985 में लाइट हाउस कीपर थॉमस करी ने एक तूफान के दौरान पानी के नीचे के साम्राज्य अटलांटिस की रानी एटलाना को बचाया। वे प्यार में पड़ जाते हैं और उनका आर्थर नाम का एक बेटा होता है, जिसके पास समुद्री जीवों के साथ संवाद करने की शक्ति होती है। जब राजा ऑरवैक्स द्वारा भेजे गए अटलांटिस सैनिक अटलाना के लिए पहुंचते हैं तो जो अपनी तय शादी से भाग गई थी, तो उसे अपने लोगों से उसकी रक्षा करने के लिए अपने परिवार को छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ता है। वह सुरक्षित होने पर लौटने का वादा करती है और आर्थर को प्रशिक्षित करने के लिए अपने सलाहकार नुइडिस वुल्को को सौंपकर अटलांटिस वापस चली जाती है। एक कुशल योद्धा बनने के बाद आर्थर ने यह जानकर अटलांटिस को स्वीकार कर दिया कि एटलाना को इस एक इंसान से प्यार करने और आर्थर के नाजायज जन्म के लिए ओरवैक्स द्वारा मार डाला गया था। वर्तमान में आर्थर को मेटा ह्यूमन के रूप में जाना जाने लगा, जिसे जनता द्वारा Aquaman कहा जाता है। स्टेपैन वुल्क की हार के बाद एक साल के बाद आर्थर ने एक रूसी अकुला श्रेणी की पनडुब्बी का अपहरण करने वाले समुद्री डाकुओं का सामना किया। उनके नेता जेसी केन की हत्या कर दी गई, जिससे उनके बेटे डेविड केन ने आर्थर से बदला लेने की कसम खाई, क्योंकि आर्थर ने निर्दोष लोगों की हत्या के प्रतिशोध में जेसी को बचाने में मदद करने के उनके अनुरोध को स्वीकार कर दिया था। और वैक्स के बेटे और आर्थर के छोटे सौतेले भाई राजा आर्म मरियस जेबेल के राजा नेरेस को अटलांटिस को एकजुट करने और महासागरों को प्रदूषित करने के लिए सतह की दुनिया को नष्ट करने में मदद करने के लिए मनाते हैं। यदि आर्म सभी चार राज्यों को एकजुट करता है तो उसे पृथ्वी पर सबसे शक्तिशाली बल के कमांडर ओशन मास्टर की उपाधि मिलेगी। उन पर एक पनडुब्बी द्वारा घात लगाकर हमला किया जाता है, जिससे ऑर्म को सुनामी भेजने के लिए बाध्य महसूस होता है। नेरेस की बेटी मीरा, जिसकी मंगनी ऑर्म से हुई थी, उसकी सहायता करने से इनकार कर देती है और आर्थर से मदद का अनुरोध करती है। और आर्म की सुनामी में उसके पिता के लगभग मारे जाने के बाद आर्थर उसके साथ अटलांटिस चला जाता है। वोल्को ने राजा के रूप में अपना सही स्थान पुनः प्राप्त करने के लिए अटलांटिस के पहले शासक की एक शक्तिशाली कलाकृति अटलान के त्रिशूल को खोजने का आग्रह किया। ऑर्म के आदमियों ने उन पर घात लगाकर हमला किया और आर्थर को पकड़ लिया गया।
आर्म उसे अटलाना की मौत के लिए दोषी ठहराता है और मीरा द्वारा उसे बचाने से पहले एक द्वंद्व युद्ध में उसे लगभग मार ही डालता है। आर्थर और मीरा सराहा के नीचे छिपे रेगिस्तानी साम्राज्य की यात्रा करते हैं, जहां त्रिशूल की जाली बनाई गई थी और एक होलोग्राफिक संदेश को अनलॉक करते हैं जो उन्हें सिसिली इटली तक ले जाता है, जहां वे त्रिशूल के निर्देशांक पुनः प्राप्त करते हैं। आर्म केन को आर्थर को मारने के लिए एक अटलांटियन युद्ध सूट देता है, वुल्को को कैद करता है और मछुआरों के साम्राज्य को उनके राजा की हत्या करके उसके प्रति अपनी निष्ठा की प्रतिज्ञा करने के लिए मजबूर करता है। यह पता चला कि ऑर्म ने नेरेस का समर्थन हासिल करने के लिए डेविड और उसके पिता को रूसी पनडुब्बी का अपहरण करने के लिए काम पर रखा था। एक बख्तरबंद केन के खुद को ब्लैक मांटा नाम दिया और आर्थर से लड़ाई की, लेकिन आर्थर ने उसे हरा दिया। आर्थर और मीरा खाई के उभयचर राक्षसों से बचते हैं और एक वर्म होल उन्हें पृथ्वी के केंद्र में एक अज्ञात समुद्र में ले जाता है। वे एटलाना के सारे फिर से मिलते हैं जो जीवित रहने और अज्ञात समुद्र में भागने में कामयाब रही, लेकिन वापस जाने का रास्ता खोजने में असमर्थ रही। अब किस प्रकार से अपना रास्ता खोजते हैं, जी हाँ दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं film Aquaman and the Lost Kingdom की। हम इस फिल्म से संबंधित कुछ फैक्ट स्टोरी बताएंगे, कास्ट प्रोडक्शन की बात करेंगे और बजट कलेक्शन के बारे में भी बताने वाले हैं। तो काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, अंत तक जरूर देखिएगा और अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। Aquaman एक 2018 की अमेरिकी सुपर हीरो फिल्म है जो इसी नाम के डीसी चरित्र पर आधारित है। वार्नर ब्रदर्स पिक्चर्स द्वारा सह निर्मित और वितरित यह डीसी एक्सीडेंट यूनिवर्स में छठी फिल्म है। फिल्म का निर्देशन जेम्स वान ने किया था और पटकथा डेविल लेस्ली जॉनसन, मैक गोल्ड्रिक और बिल व्हील ने लिखी थी। इसमें जेसन मोमोआ ने आर्थर करी Aquaman की भूमिका निभाई है, जो अटलांटिस के पानी के नीचे के साम्राज्य का नेतृत्व करने और अपने सौतेले भाई किंग आर्म को सतह की दुनिया को नष्ट करने के लिए सात पानी के नीचे के राज्यों को एकजुट करने से रोकने के लिए निकलता है। Amber Heard, Willem Dafoe, Patrick Wilson, Dolph Lundgren, Yahya Abdul Mateen और निकोल किडमैन सहायक भूमिकाओं में दिखाई देते हैं। विकास संबंधी अगर बात करें 2004 में शुरू हुआ, लेकिन 2013 में मैन ऑफ स्टील के रिलीज होने तक इसमें तेजी नहीं आई।
अगस्त 2014 में बील और कर्ट जॉनस्टेंट को प्रतिस्पर्धी स्क्रिप्ट लिखने के लिए काम पर रखा गया था। वान ने अप्रैल 2015 में निर्देशक के रूप में हस्ताक्षर किए और जुलाई 2016 में फिल्म बील की पटकथा के साथ आगे बढ़ी। मुख्य कलाकारों की पुष्टि 2016 और 2017 की शुरुआत में की गई थी। प्रमुख फोटोग्राफी मई 2017 में ऑस्ट्रेलिया में हुई, जो गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में विलेज रोड शो स्टूडियो में कनाडा, इटली और मोरक्को में अतिरिक्त उत्पादन टीमों के साथ हुई। फिल्मांकन अगले अक्टूबर में समाप्त हुआ। कई विक्रेताओं ने दृश्य प्रभाव प्रदान किए, जिनमें उच्च विस्तार वाले बाल सिमुलेशन से लेकर CGI जानवरों और स्थानों का निर्माण शामिल है। फिल्म को 26 नवंबर 2018 को एम्पायर लीसेस्टर स्क्वायर में और 21 दिसंबर 2018 को संयुक्त राज्य अमेरिका में रिलीज किया गया था। फिल्म का कार्यकारी समय था 1 घंटा 55 मिनट का और यह अंग्रेजी भाषा में रिलीज हुई थी। बजट की बात करें 160 से 200 मिलियन डॉलर का बजट रहा था। बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 1.152 बिलियन dollar का रहा। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली। यह सबसे ज्यादा कमाई करने वाली DCEU film बन गई, जो सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। DC comics के चरित्र पर आधारित 2018 की पांचवी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म और अब तक की 20वीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी। Film Aquaman king of Atlantis के बाद सेट की गई एक गैर विहित एनिमेटेड लघु श्रृंखला 14 अक्टूबर से 28 अक्टूबर 2021 तक प्रसारित हुई, जबकि एक live action sequel film Aquaman and the Lost Kingdom 22 दिसंबर 2023 को रिलीज हुई थी। संगीत की बात करें तो 7 मार्च 2018 को रूपर्ट ग्रेगसन विलियम को Aquaman के संगीतकार के रूप में घोषित किया गया था। ग्रेगसन विलियम्स ने पहले वंडर वुमन के लिए स्कोर लिखा था, जो DC extended universe की चौथी फिल्म थी। साउंड ट्रैक 14 दिसंबर 2018 को वाटर टावर म्यूजिक द्वारा जारी किया गया था। होम मीडिया की बात करें तो Aquaman को 5 मार्च 2019 को डिजिटल डाउनलोड के लिए जारी किया गया था और 19 मार्च को Blu-ray, 4K Blu-ray, ultra HD 3D Blu-ray और DVD पर इसकी अनुमानित कुल कमाई 27.4 मिलियन डॉलर की रही। US DVD की बिक्री साउथ ही ब्लू-रे की बिक्री में कुल 42.2 मिलियन का डॉलर का अनुमान है, जिससे घरेलू वीडियो बिक्री में कुल 69.7 मिलियन डॉलर का योगदान हुआ। निर्देशक जेम्स वान ने खुलासा किया कि निर्देशक की कोई कटौती नहीं होगी। Aquaman का वर्ल्ड प्रीमियर 26 नवंबर 2018 को लंदन के एम्पायर लीसेस्टर स्क्वायर में हुआ था। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका में वार्नर ब्रदर्स फीचर्स द्वारा 21 दिसंबर को रिलीज किया गया था। 19 नवंबर को एटम किड्स ने घोषणा की कि संयुक्त राज्य अमेरिका में अमेज़न प्राइम सदस्यों को चुनिंदा AMC, Regal, national amusement और आर्क लाइट सिनेमाज में फिल्म की 15 दिसंबर की स्क्रीनिंग के लिए टिकटों तक जल्दी पहुंच प्राप्त होगी। इसे पहले 27 जुलाई 2018 के लिए निर्धारित किया गया था और फिर इसकी रिलीज की तारीख तय करने से पहले इसे 5 अक्टूबर 2018 तक बढ़ा दिया गया। कहानी के अंत की बात करें तो आर्थर का सामना कराथेन, एक पौराणिक समुद्र राक्षस और त्रिशूल के रक्षक से होता है और त्रिशूल को पुनः प्राप्त करता है जो उसे 7 समुद्रों पर नियंत्रण प्रदान करता है। आर्म खुद को महासागर मास्टर घोषित करने के लिए किंगडम ऑफ the Brine के खिलाफ अपनी सेना का नेतृत्व करता है, जबकि आर्थर उसके खिलाफ समुद्री जीवों की एक सेना का नेतृत्व करता है। आर्म के अनुयायियों को यह पता चलने पर कि आर्थर अटलान का त्रिशूल धारण करता है, आर्थर को सच्चे राजा के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। आर्म को द्वंद्व युद्ध में पीटने के बाद आर्थर ने उसकी जान बख्श दी और मां आर्म को यह पता चलने के बाद कि आर्थर ने उसकी मां को बचाया था, कारावास स्वीकार कर लिया। एटलाना थॉमस के साथ फिर से जुड़ जाता है, जबकि आर्थर सिंहासन पर चढ़ जाता है। एक मध्य क्रेडिट दृश्य में मंडा को डॉ स्टीफन सिन, एक समुद्री वैज्ञानिक और अटलांटिस से ग्रस्त षड्यंत्र सिद्धांतकार द्वारा बचाया जाता है और आर्थर से बदला लेने में मदद के बदले में सिन को वहां ले जाने के लिए सहमत होता है। कहानी पर समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, फिल्म की स्टोरी काफ़ी अच्छी है, आप लोग जरूर देखिएगा फिल्म को। मिलते हैं अगली जानकारी के साथ अगले वीडियो में। धन्यवाद। Thank you, thanks for watching.